जय हिंद दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है योगेंद्र तिवारी। हम सभी लोग आज पढ़ेंगे बेसिकली इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के preamble के बारे में। preamble से क्वेश्चन आप सभी लोगों से पूछे जाते हैं और preamble को ही हम इस तरीके से पढ़ेंगे कि उसमें भारत के संविधान की बहुत सारी विशेषताओं, क्या-क्या स्पेशल चीज़ें हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, उसकी भी बात कर लेंगे। साथ ही साथ ये भी बात करेंगे कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से और किस तरह के सवाल, किस तरह के क्वेश्चन हमसे पूछे जाते हैं। तो स्वागत है आप सभी का, मेरा नाम है योगेंद्र तिवारी। हम सभी लोग आज की क्लास इसको शानदार तरीके से करने वाले हैं। प्यारे साथियों, सबसे बड़ी बात यह है कि आप अपने टारगेट पर फोकस्ड रहें। हमारा मन भटकाने के लिए, हमारे लक्ष्य से हमें हटाने के लिए बहुत सारी चीज़ें हमें दिखाई देती। देखिए, फोकस करना बहुत कठिन है, फोकस से हटना बहुत सरल है। कोई भी चीज़ सत्यानाश कर देना बड़ा आसान है, बनाना बड़ा कठिन है। इसीलिए आप किसी भी चीज़ को देखते होंगे, जो विनाशकारी चीज़ें हैं बहुत तेजी के साथ आपको अपने तरफ खींचती है। बहुत शराब पीना है तुरंत मन किया, गांजा पीना है तुरंत मन किया, किताब उठाने कहे मर गए दादा बाबा सब, किताब उठाने का मन ही नहीं, इच्छा ही नहीं होती। इसके पीछे रीजन ये कि अच्छी चीज़ें उतनी तेज आकर्षित नहीं करती हैं जितनी चीज़ें, जितनी तेज हमें बुरी चीज़ें आकर्षित करती हैं। तो इसलिए थोड़ा सा अवेयर रहिए। और मैं बार-बार कहता हूं कि आपके लिए सीटेट का एग्जाम पास होना कंपलसरी है। इस बार हमें सीटेट किसी भी हाल में पास करना है। डेली शाम को पाँच बजे क्लास चलती है आप सभी लोगों के लिए। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। सबसे पहले आप मेरे पीछे एक पोस्टर देख पा रहे हो ना, कुछ फोटोज लगी हुई है, मे बी आपको क्लियर ना दिख रही हो, तो आप ये अनुमान लगा पा रहे होंगे कि हम किसकी बात कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के preamble के बारे में। इधर इंग्लिश में इसका हिस्सा लगा हुआ है, इधर हिंदी में इसका हिस्सा लगा हुआ है। जरा हम समझते हैं preamble क्या है, कैसे है, फिर इन शब्दों पे चलेंगे और ये आपको दिखेगा भी। मैं इसको लिखित रूप में आगे इसका रिटन फॉर्म है तो वहाँ पे आपको <clears throat> दिखेगा। देखिए मेरे साथियों, जैसे कोई हम बुक लेते हैं तो उस बुक का आप जैसे कवर पेज ओपन करेंगे, जैसे एंट्री करेंगे उस किताब में, आप देखेंगे आपको एक प्राकथन टाइप का दिया रहता है जिसमें लेखक के विचार लिखे रहते हैं कि राइटर क्या कह रहा है, उसमें किन किन लोगों ने उसका सपोर्ट किया, इस किताब में क्या है। ठीक उसी तरीके से अगर हमें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को समझना, ध्यान से समझिएगा, अगर हमें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को बहुत कम समय में समझना हो, बहुत ही कम समय में, एकदम अगर आपको क्रीम पार्ट इसका समझना है तो आप preamble पर डालो, अपने आप आपको पता चल जाएगा कि असल में हमारी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली किस तरीके से भारत को देखना चाहती थी, बड़े आसानी के साथ। उसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा डीप नॉलेज होनी चाहिए, कुछ नहीं। आपको पता चल जाएगा कि एक्चुअल में हम क्या हैं और क्या हमें देखा गया है कि हम क्या बनना चाहते हैं, हमारे पूर्वजों ने कैसा सपना देखा, कैसा ड्रीम प्रोजेक्ट था उनके लिए एक स्वतंत्र भारत। तो preamble से वही जानकारी अगर पूरे कॉन्स्टिट्यूशन के क्वेश्चन पूछा भी गया है, अगर पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को हमें बहुत कम शब्दों में समझना हो तो हम बेसिकली preamble को पढ़ सकते हैं आसानी के साथ और वहां से हम समझ सकते हैं। Preamble हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की आत्मा कही जाती है, सोल कही जाती है। ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो थोड़ा सा जरा हम समझ लेते हैं जो हमारी preamble है my dear friends, ये preamble क्या है, भारतीय संविधान की आत्मा कही जाती है। ध्यान से समझिएगा इस बात को, क्या कही जाती है, तो भारतीय संविधान की आत्मा कही जाती है। अब आप जरा समझिएगा मेरी बात को, आत्मा कब कहा जाता है, आत्मा कब कहा जाता है? आत्मा तभी ना कहा जाता है जब बिना उसके हम जीवन की कल्पना नहीं कर पाए। जैसे आपके शरीर से अगर अभी आत्मा निकाल ली जाए तो आपका सिर्फ शरीर बचेगा, आप जो थे फिर है ही नहीं, फिर आप महज एक डेड बॉडी के रूप में जाने जाएंगे। तो उसी तरीके से हमारी preamble इतनी इंपॉर्टेंट है कि इसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की आत्मा कहा जाता है, सोल कहा जाता है। अगर हम यहीं पर एक क्वेश्चन लिख दें कि भीमराव अंबेडकर ने किसको आत्मा कहा है, अगर ये बात कर दे क्वेश्चन में कि भीमराव अंबेडकर ने किसको आत्मा कहा है, तो भीमराव अंबेडकर ने किसको आत्मा कहा है, आर्टिकल नंबर 32 को आत्मा कहा है। ठीक, ये बात दोनों चीजें आपको समझ में आ गई, ठीक है। आप समझिए, आइए थोड़ा सा हम preamble के बारे में जानते हैं। Preamble हमारी क्या कह रही है, पहले एक बार preamble आपके साथ चलते हैं, फिर उसके बाद एक एक वर्ड की इसकी मीनिंग भी समझेंगे, ठीक है। जैसे आप इसकी स्टार्टिंग देखेंगे, कितनी बार इसकी स्टार्टिंग को लेकर क्वेश्चन बने हैं कि हमारी preamble किस तरह के शब्दों से स्टार्ट होती है, तो ये स्टार्ट ही होती है with the people of India. क्या है? With the people of India, हम भारत के लोग। इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो ये बेसिकली किसकी बात कर रहा है? ये बेसिकली बात कर रहा है हम भारत के लोग कैसा देश बनाना चाहते हैं, क्या चाहते हैं कि आज़ादी के बाद कैसा भारत होगा, इन सब चीज़ों को जानने के लिए हमें प्रियम्बल के बारे में पढ़ना चाहिए। समझे नहीं समझे? ठीक है, तो कह रहे हैं we the people of India. अब यहां पर एक चीज आपने कभी सोचा है कि हमने इंग्लिश में इंडिया शब्द को यूज किया है, हिंदी में हमने भारत शब्द को यूज किया है, क्यों? अगर हम बात करें प्यारे साथियों इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल नंबर वन ये कहता है कि इंडिया that is Bharat. यहां पर सिर्फ दो नाम भारत के लिखे गए हैं, एक तो इंडिया लिखा गया है और दूसरा भारत लिखा गया है, तीसरा कोई नाम संविधान में नहीं लिखा गया। ठीक, इंडिया और भारत दो ही नामों का, और यह भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। अब जरा समझिएगा, we the people of India, तो हम भारत के लोग, मतलब ये संविधान कौन बना रहा है? भारत के लोग बना रहे हैं। भारत के लोगों ने अपने में से ही कुछ लोगों को इनडायरेक्टली सेलेक्ट करके यहाँ भेजा है, चुन के यहाँ भेजा है। क्योंकि हमारे यहाँ जो इलेक्शन हुए थे, अगर हम इलेक्शन की बात करें तो वो डायरेक्ट इलेक्शन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के लिए नहीं हुए थे। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली हमारी कैसे चुनी गई थी? तो हमारी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी वो कैसे चुनी गई थी? वो प्यारे साथियों इनडायरेक्ट रूप से चुनी गई थी। कैसे चुनी गई थी? इनडायरेक्ट इलेक्शन के माध्यम से चुनी गई थी। ये बात समझ में आ गई, कैसे चुनी गई थी? इनडायरेक्ट इलेक्शन के माध्यम से चुनी गई थी। ये बात समझ आ रही सारी चीजें कि प्रत्येक दस लाख पर एक सदस्य की बात यहां पर कही गई थी। क्या कहा गया था? प्रत्येक दस लाख की पॉपुलेशन पर, प्रत्येक दस लाख की पॉपुलेशन पर एक सदस्य। ठीक है, बात समझ आ गई। अब देखिएगा, कह रहे हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष, यहां पर धर्म निरपेक्ष भी लिखा गया है, लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने। ध्यान समझिएगा, हमने क्या क्या कहा है? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, having solemnly resolved to constitute India into a sovereign socialist secular democratic republic and to secure all its citizen, और इसके सभी नागरिकों को ठीक है, सुरक्षा प्रदान करने के लिए सत्यनिष्ठा से संकल्प लेते हैं, ये बात कही गई है। आप देख रहे हो यहाँ पे कुछ शब्दों का प्रयोग किया गया, जैसे संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, ठीक है, तो सॉवरेन, इसके लिए शब्द एक इंग्लिश का यूज होता है सॉवरेन। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का मतलब क्या है कि अगर कोई डिसीजन इंडिया लेता है बिना किसी दूसरे बाहरी देश के दबाव के मिलेगा। ऐसा नहीं है कि हमें कोई डिसीजन लेना है तो अमेरिका हमारे ऊपर दबाव बनाए या रूस हमारे ऊपर दबाव बनाए या कोई अन्य ताकत ब्रिटेन या फ्रांस कोई आए और हमारे ऊपर वो दबाव बनाए और हम उसके दबाव से डिसीजन अपने लेने लगे। भारत पूरी तरीके से स्वतंत्र है, पहली बातें बता दी गई, और भारत अपने सभी निर्णय खुद लेगा, दूसरी बातें बता दी गई, ठीक है। और आप इस चीज़ को देखते हैं आज़ादी के बाद, आफ्टर इंडिपेंडेंस, आपने देखा कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर और गवर्नमेंट के द्वारा किस तरीके से उस समय एक्शन किए गए कि ना हम अमेरिकन गुट में शामिल हुए जब कोल्ड वार का समय चल रहा था, ना ही हम रशियन ग्रुप में शामिल हुए। हमने क्या किया, अपना एक अलग से हम रहे कि तुम्हारे में भी नहीं शामिल होंगे, तुम्हारे में भी नहीं शामिल होंगे, ठीक है। बात समझ आ रही? अब देखिए आगे बढ़ जाइए। कह रहे हैं तो भारत क्या होगा, संपूर्ण प्रभुत्व सब समाजवादी हो, भारत सबके कल्याण के लिए बात करता है, ठीक है। दूसरी बात धर्मनिरपेक्ष, सेकुलर इंडिया की बात करता है। अब ये सारे क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, भारत क्या है, तो भारत एक धर्मनिरपेक्ष, ध्यान में रखिएगा, भारत क्या है, तो भारत पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष या इसी को बोलेंगे धर्मनिरपेक्ष। हालांकि दोनों में हिंदी के शब्दों में पर्टिकुलर थोड़ा सा डिफरेंस है, बट इसको इंग्लिश में अगर लिखेंगे तो इनके लिए एक ही शब्द प्रयोग किया गया है, सेकुलर। क्या प्रयोग किया गया? सेकुलर। ये सेकुलर का मतलब क्या है? सेकुलर का क्या मतलब है? सेकुलर इंडिया हम बनाना चाहते हैं, मतलब एक ऐसा इंडिया बनाना चाहते हैं जहां पर जो धर्म है, जो रिलीजन है, ध्यान समझिएगा, जो रिलीजन है वो व्यक्ति का पर्सनल मैटर है। ध्यान से समझिएगा, वो व्यक्ति का क्या है, पर्सनल मैटर है, उसमें कोई दूसरा इन्वॉल्व नहीं है। तो इसका सीधा सा मतलब ये हो गया कि सरकार का कोई धर्म नहीं है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। हमारी जो सरकार है, जो गवर्नमेंट है, उस गवर्नमेंट का कोई धर्म नहीं है, कोई धर्म नहीं है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। ठीक है, सरकार का कोई धर्म नहीं है, ये बात समझ में आ गई? ठीक है, मामला क्लियर हो गया, बहुत अच्छी बात है। अब दो तीन चीजें देखिएगा, यहां से एक चीज ये पता चली कि सरकार हमारी क्या है, पंथ निरपेक्ष है। धर्म आपका व्यक्तिगत मसला है, आप किस धर्म को मानते हैं किस धर्म को नहीं मानते हैं, सरकार से उसका कोई लेना देना नहीं। हाँ, बशर्ते ये कि आपके धर्म से सोसाइटी को कोई नुकसान ना पहुंच रहा हो। ठीक है भैया, तो रिलीजन व्यक्ति का पर्सनल मैटर है, इसी कारण से भारत को क्या बोला जाता है, धर्मनिरपेक्ष, एक सेकुलर इंडिया बोला जाता है। ठीक है, आप देखिएगा उसके नागरिकों को क्या दिलाना चाहते हैं, न्याय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक आधार पर। जस्टिस के आप देख रहे हैं तीन मापक हैं। ठीक है, आप देखिए जस्टिस के तीन, social, economic and political. Justice कितने प्रकार का है, तीन प्रकार का है, इसीलिए आपके सामने पूरी प्रियम्बल लिखी है। ठीक है, सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक, ये है। ठीक, बात समझ में आ रही कि नहीं समझ में आ रही? सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक। अब इस बात को समझिएगा, हमारी जो संविधान की विशेषता है, जैसे हमारे यहाँ क्या है, हमारे यहाँ डिस्क्रिमिनेशन सोसाइटी में है, सोसाइटी हमारी डिस्क्रिमिनेट करती है। हमारे यहाँ कभी भी कोई सरकार डिस्क्रिमिनेट नहीं करती, सोसाइटी में डिस्क्रिमिनेशन है। कास्ट के बेसिस पर, रिलीजन के बेसिस पर, ना जेंडर के बेसिस पर, ये सब डिस्क्रिमिनेशन है। और ये दुनिया में हर जगह है, ये कभी मत सोचा करो सिर्फ इंडिया में है। अमेरिका में कितने लोग मारे जाते हैं कि वो काले हैं, इस कारण से मार दिए जाते हैं। छोटे छोटे बच्चों को शिकार बनाया जाता है, उन्हें मार डाला जाता है। आप इन सब तरीके की घटनाओं को भी देखें, सुनते होंगे आमतौर पर ऐसी ऐसी घटनाएं होती हैं। तो कहा जा रहा है कि हम सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक तरीके से व्यक्ति को क्या करेंगे, न्याय दिलवाएंगे, जस्टिस दिलवाएंगे। ठीक, अब इसमें क्वेश्चन आपसे कहां से पूछेगा? क्वेश्चन में मेरी एक बात नोट कर लेना, नोट ये करना है आपको कि इसमें कहीं पर भी धार्मिक न्याय नहीं शामिल है। इसमें क्या है, धार्मिक न्याय नहीं शामिल है, इस बात को ध्यान में रखिए। धार्मिक न्याय नहीं शामिल है, इस बात को याद में रखिएगा।
ठीक है, ये बात समझ में आ गई। तो धार्मिक न्याय इसमें नहीं शामिल है, इस बात को याद में रखिएगा। क्लियर हो गई बात? ठीक, अब यही क्वेश्चन में क्या करता है, वो डालता है बार बार कि धार्मिक न्याय शामिल है कि नहीं शामिल। तो हमारे यहाँ जस्टिस कितने प्रकार का हो गया? तो जस्टिस हो गया तीन प्रकार का, तीन प्रकार का जस्टिस हो गया। हाँ भाई, ठीक है, ये बात समझ में आ गई। तो धार्मिक न्याय की बात नहीं की गई। अब देखिए आपको एक एक चीज आपके सामने, और यहां से क्वेश्चन फिक्स है, ये हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी है कि क्वेश्चन किसी न किसी तरह के, जितनी चीजें मैं बोल रहा हूं अगर आप इसको अच्छे तरीके से सुन लिए तो हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ ये चीज होने वाली है। ठीक है, अब देखिएगा, कह रहे हैं देखो न्याय की बात की, न्याय कितने प्रकार का हो गया? तीन प्रकार का। ठीक, जस्टिस कितने प्रकार का हो गया? तो तीन प्रकार का, social, economic and political basis पर। ठीक है, अब देखिए स्वतंत्रता की बात करते हैं। स्वतंत्रता क्या है? विचार, अभिव्यक्त, विश्वास, आस्था और पूजा, पूजा करने की भी स्वतंत्रता है आपको। ठीक है, आइए यहाँ पे देख लेते हैं, liberty to thought, expression, belief, faith and worship. ठीक है, आप किसी भी चीज को विचार में ला सकते हैं। हाँ, कोशिश करिए सकारात्मक नकारात्मक रहेगी तो आप दंडित किए जाएंगे। अभिव्यक्त आप उसको एक्सप्रेस कर सकते हैं। आप स्वतंत्रता में देख रहे होंगे कि हमारे यहाँ जो स्वतंत्रता है वो पांच प्रकार की स्वतंत्रता बोलेगी। अभी आगे आपको इसको चार्ट के माध्यम से दिखा दूंगा ना। सभी के बीच प्रतिष्ठा और अवसर की समानता, समानता आप देख रहे हैं तो दो प्रकार की समानता, प्रतिष्ठा और अवसर की। Equality of status and opportunity, status and opportunity की आपके पास इक्वलिटी। देखिए एक चीज जरा समझिएगा, पहले इसको पढ़ लेते तो मैं बहुत सारी चीजें आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, देखिए व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता का आश्वासन देने वाली बंधुता अपनी संविधान सभा में आज दिनांक 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हम इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। यहाँ से कुछ बेसिक पॉइंट्स निकल रहे हैं जिन्हें आपके साथ एक बार डिस्कस कर लेता हूँ। देखिए हमारा जो संविधान है प्यारे साथियों, हमारा जो संविधान है उसको आप देखेंगे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को, तो एक बात की यहाँ पर बहुत ज़्यादा फोकस किया गया वो है equal distribution of resources.
क्या कहा गया है? इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज। हमारे यहाँ मैटर कहाँ पे फंसता है भाई? मैटर यहाँ पे फंसता है कि हमारे यहाँ जो रिसोर्सेज तक सबकी पहुँच ही नहीं है। जैसे आप सोसाइटी में देखते होंगे तो हमारे यहाँ अलग-अलग तरह के लोग हैं। मान लीजिए कोई जनरल कैटेगरी का है, अब जनरल कैटेगरी में भी आप देखते हैं कोई मान लीजिए एक इनकम पर्टिकुलर आता है, एक थोड़ा सा पुअर बैकग्राउंड से है, ठीक है। फिर आप देखेंगे ओबीसी, ठीक है, ओबीसी मान लीजिए सारे लोगों को मान लिया जा सकता है कि एक तरीके से पिछड़े हुए हैं। एससी, हालाँकि इसमें क्रीमी लेयर है, एक क्रीमी लेयर है, एक नॉन क्रीमी लेयर है, ठीक। एससी, अभी एससी में भी ये बात लाई गई creamy layer non creamy layer की, इसे हम कह सकते हैं, हालाँकि इनमें इसमें संख्या क्रीमी लेयर की कम है, ठीक, इसमें ज़्यादातर लोग किसमें नॉन क्रीमी लेयर। उसके पीछे सबसे बड़ी जो दिक्कत है कि उनकी रिसोर्सेज तक पहुँच नहीं है, और फिर पहुँच भी है तो उनमें अवेयरनेस की बहुत ज़्यादा कमी है, ठीक। उसके बाद आते हैं एसटी, जो कि समाज में बहुत पीछे है। लेकिन इन सब में आपने एक चीज़ देखा है, इसमें इंडिविजुअल रूप से हम कह सकते हैं महिलाएँ बहुत पीछे हैं, महिलाएँ बहुत पीछे हैं। इसमें भी जाति के आधार पर पिछड़ापन है, है कि नहीं है? इन दो बेसिस पर आप देखोगे तो समाज में हमारे पिछड़ापन बहुत ज़्यादा है, महिलाओं के बेसिस पर और जाति के बेसिस पर। अभी तो धीरे-धीरे करके सरकार अलग-अलग स्कीम्स के माध्यम से महिलाओं को मुख्य धारा में धीरे-धीरे ला रही। पहले तो बच्चियों को पढ़ाया ही नहीं जाता था, माना जाता था कि बेटी पराया धन है, तो पराया धन की कौन रक्षा करता है, है कि नहीं? तो जब यही मान लोगे कि बेटी पराया धन है तो पराया धन की कौन परवाह करता है, तो इस तरीके से फालतू की चीजें होती थी। अब जाति, जाति न जाति, तुम्हारी न जाति न किसी और की जाति। दो तरीके के लोग होते जाति के बेसिस पर। एक तो वे जो मान लिए कि हम अगर किसी समय इंडिविजुअल रूप से ऊँची जाति में थे या समाज में हमें ज़्यादा इज्जत थी, हमें रुतबा था, क्योंकि पूर्वज जो थे पढ़ाई लिखाई काम करते थे। अब अगर आप दारू पी के सो रहे हैं तो आप ये कल्पना नहीं कर सकते ना कि आप किसी भी जाति को आपको कोई इज्जत देगा। तो अभी ये डिस्क्रिमिनेशन अब क्या बना दिया गया, जब भी आप, मैं बार बार बोलता हूँ क्लास में, जब आप आगे बढ़ने के लिए, आगे, इसको नोट कर लो कहीं आपके लिए काम आएगा, आगे बढ़ने के लिए प्रयास कम कर देंगे, प्रयास, ये मेरी बात नोट कर लेना हंड्रेड परसेंट राजा, ये मुझे बहुत मोटिवेट करती है। जब आप आगे बढ़ने के लिए प्रयास कम करेंगे, कम कर देंगे, तो आप अपने को विशिष्ट साबित करने लगेंगे। ये हमेशा याद रखिएगा, विशिष्ट साबित करने लगेंगे, ये नोट कर लेना, साबित करने लगेंगे, ये नियम है। समझ रहे नहीं समझ? जैसे आप इंडिविजुअल पर्टिकुलर रूप से किसी एक जाति के, तो आपने जाति के चर्चे सुनाने लगेंगे, कहें या हमारे जाति के फलाने राजा थे, मार काट डाले थे डेढ़ सौ लोगों को। क्यों? क्योंकि अब आप भीख मांग रहे हैं। ये मेरी बात बहुत बुरी लग सकती है, लेकिन इसको ध्यान रखना, हमेशा अपने सुधार के प्रति आगे बढ़ो। हमेशा जब लुक फॉरवर्ड आप चलेंगे तो ऑटोमेटिकली आप डेवलप करेंगे, तो आप एम्बिशन, और ऐसे लोगों के बीच में रहे जो एम्बिशियस हों। कहे गुरुजी पढ़ाए, अरे भैया पढ़ा रहे हैं, कहे नौकरी अब खतरा है थोड़ा, अच्छा मर जा रहे हैं टेंशन के मारे, तो आप मर ही जाएंगे। <laughs> कहे भैया हमारी कंपनी लग रहा बंद होगी, कहे अच्छा, कहे कुछ कर नहीं पाएंगे ज़िंदगी में, अच्छा फेल हो जाएंगे भैया, परीक्षा पास नहीं कर पाए। ये सब चीज़ें क्या है कि आप इनोवेटिव, आप आगे करने के लिए उतावले नहीं। जीवन क्या है? जीवन एक चैलेंज है। इसमें अगर ऐसे लाइन चलती रहती, ये मरने पे ही चलती है, सीधे ही से एकदम सीधी हो जाती, उठवे नहीं करती, बस उसके पहले नहीं होगा। जीवन में हमेशा सुधार के लिए प्रयास करें, हर जगह सुधार की गुंजाइश है, आगे बढ़ने के लिए कोशिश करें, कुछ भी हो जाए, कितनी बदतर स्थिति आ जाएगी। जब पैदा हुए थे एकदम न कुछ बोल पा रहे थे, न कुछ समझ पा रहे थे, न यहाँ के टेम्परेचर को मैनेज कर पा रहे थे, किसी को जान नहीं रहे थे, तब सर्वाइव करके उससे कठिन अब नहीं है। ये बात समझे नहीं समझे? तो इस बेसिस पर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज को लाने के लिए सोसाइटी में बहुत डिस्क्रिमिनेशन। अब आगे देखिए, एक एक शब्द जितना आपने पढ़ा सब वही मिलेगा। अब आपको लगेगा आप तो सारा पढ़ लिया, अब जरा देखिए, जरा ध्यान समझिएगा, <clears throat> बहुत ध्यान समझिए। टर्मिनोलॉजी इंग्लिश में है सॉवरेन। सॉवरेन का मतलब कह रहे हैं independent nation. What do you mean by independent nation, क्या आप समझते हो? इंडिपेंडेंट नेशन क्या यही एक अपनी सरकार हो, अपने चुने हुए लोग? नहीं, इंडिपेंडेंस का मतलब ये भी हम अपने डिसीजन लेते हैं यार सोच समझ के। ये थोड़े तुम कह दिए भैया चलो चौराहा चाय पी लो, नहीं चले जाएंगे, तो नहीं जाएंगे, हम जब कहेंगे तब चलेंगे, हमारे जब मन कहे तब जाएंगे।
तुम कह दिए ये किताब पढ़ लो, उठा के लाए पढ़ ली, कैसे पढ़ ली? अरे समझो उसको, लाओ देखो समझो, कोई तुम्हारा गुरु बताए, कोई शिक्षक बताए, सही है। तुम्हें कोई कोई अरे किताब पढ़ रहे इसमें तो फेल हो जाते हैं सब, तुम रख दिए तुरंत दूसरी किताब खरीद ले, <laughs> ये भी इंडिपेंडेंस नहीं। तो इंडिपेंडेंस का मतलब है अपने ऊपर कॉन्फिडेंट होना, कॉन्फिडेंट होना। ये सब चीजें जिंदगी में आप पहली बार सुन रहे हो, अपने ऊपर कॉन्फिडेंट हो। और अपने ऊपर जब आप कॉन्फिडेंट होंगे तो दूसरे, दूसरे के दबाव में नहीं काम करेंगे, ये फिक्स है। दूसरे के दबाव में नहीं काम करेंगे, नहीं काम करेंगे। ठीक, बात समझ आ रही? चलिए आगे देखते हैं। सोशलिस्ट, सोशलिस्ट का मतलब क्या है? Democratic socialism where the private sector and the government sector can work together. अब देखिए, जब हमारा देश आज़ाद हो रहा है, भारत आज़ादी के समय आप देखेंगे हमारे यहाँ बहुत गरीबी है, है कि नहीं है? आज़ादी के समय हम क्या है, गरीब थे, बहुत गरीब थे। तो आप ये बताइए, अगर हमारी सरकार चाहती भी तो सिर्फ स-, ऐसे गरीब हो या आप अमीर भी हो, हमसे उससे मतलब नहीं, मान लो आप अमीर ही होते तो स-, आप इस बात को समझिए, सिर्फ सरकार, आप मेरी बात को समझना, इस बात को बड़ा नोट कर लेना आप, सिर्फ सरकार देश का कल्याण नहीं कर सकती, नहीं कर सकती, कर ही नहीं सकती, कुछ भी हो जाए। एक अकाउंटेबल सिटीजन होना चाहिए। जो हमारी सिटीजनशिप है वो अकाउंटेबिलिटी तय करती है, लेकिन नहीं तय करती है। पान खाए आधा लीटर, सरकारी अस्पताल में गए हैं देखने मरीज, फूफा बीमार थे, गए थूक दिए धड़ाम से, चार कंटापा पकड़ के मारे अभी वहां पर जो सुरक्षाकर्मी तैनात है, तो चिल्लाएंगे सरकार हमारे पास अत्याचार कर दी। बताओ यार, हमारी हर चीज के पीछे क्या है? अकाउंटेबिलिटी है। अकाउंटेबिलिटी यहाँ पे भी तय हुई सरकार की। सरकार ने कहा कि हम सिर्फ अपने बेसिस पर जो है शायद डेवलप ना कर पाए, इसीलिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने इस बात का, इस शब्द को रखा यहाँ पर, ठीक है। और आप देखते हैं कि ये जो समाजवादी शब्द है ये बाद में जोड़ा गया था, सरकार ने ही ऐड करवाया फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा। ऐसा नहीं कि समाजवादी शब्द इंक्लूड नहीं था, वो था, इसीलिए मैंने कहा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने इस बात को समझा था होगा, लेकिन ये अंडरस्टूड था कि सरकार और प्राइवेट सेक्टर दोनों मिल के काम करेगा। आप कभी ये कल्पना करिए, सारे प्रा-, प्राइवेट जितनी चीजें सब बंद करा दी जाए, क्या हाल होगा, कभी आपने सोचा है? क्योंकि सब मिलकर देश को चलाते हैं। समझ पा रहे हैं? आगे देखिए, सेकुलर, हमारे यहाँ क्या है? प्रोग्रेसिव सेकुलरिज्म है।
ठीक है ना, आगे बढ़ने के लिए इसको कहा गया है, ठीक, कि हम सेकुलर स्टेट है, हमारा कोई इंडिविजुअल धर्म नहीं। जैसे हमारे साथ पाकिस्तान, तो पाकिस्तान ने क्या किया, इस्लामिक अपने आप को घोषित किया। आप देखिए जितने भी देशों ने धार्मिक अपने आप को घोषित कर दिया, उन सब का पतन हुआ है, सबका पतन हुआ। ये नियम ही है, क्योंकि जब आप रिलीजियस बेस पर आप एडमिनिस्ट्रेट करना शुरू करते हो किसी स्टेट को, तो आप बहुत बड़ा डिस्क्रिमिनेट भी करना शुरू कर देते हो, क्योंकि ऐसा थोड़ी सिर्फ सरकार ही है, पॉलिटिकल पार्टीज भी हैं। तो दूसरों को आप क्या करेंगे, अपने धर्म में जबरदस्ती लाएंगे, दूसरों के साथ मिसबिहेव करेंगे, दूसरों को एक्सप्लॉइट करेंगे। जैसे पाकिस्तान, आज़ादी के बाद पाकिस्तान में हिंदुओं के ऊपर जो अत्याचार हुए दुनिया में कहीं नहीं हुए, भारत में ऐसा नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि भारत एक सेकुलर नेशन है। समझ रहे नहीं समझ रहे हैं? तो इसी कारण से कि ऐसा नहीं कि सिर्फ सरकार के बेसिस पर, इसमें बहुत सारी लेयर काम करती हैं, तो सोसाइटी में एक अलग तरीके का काम होने लगता है, इसलिए सेकुलर इंडिया। डेमोक्रेटिक, हम क्या हैं, राजा महाराजा हमारे ऊपर शासन किए, ठीक है, राजा जो बोल दे वही नियम कानून है, हम इस बात को जानते थे, इसीलिए हमने डेमोक्रेटिक वर्ड यहाँ पे साफ साफ यूज कर दिया। तो इसको क्या बना दिया कि डेमोक्रेटिक नेशन इसको बना दिया। ये बात समझ आ गई। इसी तरीके का रिपब्लिक है, जस्टिस है, फ्रीडम है, इक्वालिटी है और ब्रदरहुड है, बंधुत्व है। मिल बांट के हम सब लोग साथ रहेंगे एक मिल के, तो देश अच्छा बढ़ेगा। सभी लोग समान हैं, सभी लोग आज़ाद हैं। न्याय और गणतंत्र की बात कही, गणतंत्र का शब्द क्या है? रिपब्लिक शब्द किसको रिप्रेजेंट करता है, गणतंत्र शब्द किसको रिप्रेजेंट करता है? देखिए रिपब्लिक या गणतंत्र, गणतंत्र का सीधा सा अर्थ होता है प्यारे साथियों कि जो देश का कॉन्स्टिट्यूशनल हेड होगा, ध्यान से समझिएगा, कॉन्स्टिट्यूशनल जो हेड होगा वो चुना जाएगा। जैसे हमारे यहाँ राष्ट्रपति है तो राष्ट्रपति का हमारे यहाँ चुनाव होता कि नहीं होता है, लेकिन किसके द्वारा चुना जाएगा? जनता द्वारा। तो हमारे यहाँ जो प्रेसिडेंट है वो क्या होता है? इनडायरेक्ट इलेक्ट होता है, इनडायरेक्ट इलेक्ट होता है। ठीक, बात समझ आ गई, सारी चीजें आपको बता दी। अब देखिए न्याय हमारे यहाँ तीन प्रकार की, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक, तीन प्रकार के न्याय हैं। इसको याद कर लीजिए, ये आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे हंड्रेड परसेंट। ठीक है, स्वतंत्रता देखिए पांच प्रकार के, विचार, उपासना, धर्म, ऐसे आप इधर ऐसे चलिएगा, विचार, अभिव्यक्त, उसका मतलब नहीं, आपको बस याद रखना, विचार, अभिव्यक्त, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता है। स्वतंत्रता देखो पांच इसमें लगाना हो तो पांच प्रकार है, पांच प्रकार की स्वतंत्रता, एक, दो, एक, दो, तीन, चार, पांच, ठीक है। न्याय में देखो एक, दो, तीन, तो तीन प्रकार की बात। अब समता, समान का मतलब क्या है? दो, प्रतिष्ठा और अवसर की। जैसे सबकी पहुंच, सब तक, सब तक पहुंचे कोई चीज, ऐसी नहीं है या सब पहुंचे। अब समझिएगा दो चीजें हैं, या तो सब तक पहुंचिए, या तो सब तक पहुंचे, या सब पहुंचे, या तो लोग पहुंच जाएं तो लोगों तक तुम पहुंचो। तो इसके लिए जरूरी क्या है? इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज। आप देखते हो जब कोई एग्जाम का फॉर्म आता है, आता कि नहीं आता? एग्जाम का जब फॉर्म फिलअप करने के लिए आता है तो आप लोग देखते हो उसमें जनरल के लिए कुछ अलग फीस है, कई बार ओबीसी के लिए अलग फीस होती है, फिर ईडब्ल्यूएस आजकल आ गया तो उसकी अलग फीस है, एससी एसटी के लिए अलग फीस होती है। नॉर्मली एससी एसटी फीस आप देखते हो बहुत कम रखी जाती है, क्योंकि इनके पास इकोनॉमिक एम्पावरमेंट नहीं है, पैसा नहीं रहेगा। तो कई बार बच्चे ऐसा ना हो कि पैसा ना होने के कारण ना पढ़े, समझ रहे ना, समझ रहे, या ना कोई काम करे, ना फॉर्म डाल पाए, इसलिए ऐसा किया जाता है, ठीक है। तो ये सब बातें प्रियम्बल में कही गई हैं। अच्छा, एक बात या एक चीज यहाँ पे याद रखना, प्रस्तावना में संशोधन की बात कही गई है। प्रियम्बल में संशोधन, क्या संशोधन की बात कही गई, ध्यान में रखिएगा बिल्कुल। हाँ, फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा 1976 में इंदिरा गांधी के समय, इंदिरा गांधी के समय इसमें एकमात्र संशोधन अभी तक हुआ है। एकमात्र संशोधन ध्यान में रखिएगा, एकमात्र संशोधन अभी तक हुआ है बस। इसमें क्या जोड़ा गया? इसमें तीन शब्द जोड़े गए, ठीक है, तीन शब्द जोड़े गए। ये शब्द कौन कौन से हैं जरा बताइएगा मुझे। एक तो समाजवादी, समाजवादी, ठीक है, पंथ निरपेक्ष, सेकुलर, सोशल, ठीक है, तो सोशलिस्टिक, सेकुलर और अखंडता। तीसरा क्या था? अखंडता।
इंटीग्रिटी, ये तीन शब्द क्या हुए इसमें जोड़े गए। अखंडता, अखंड होने का मतलब कि भारत का विभाजन नहीं किया जा सकता है, इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना। समझ में आ रही बात, इसको याद में रखना है आप सभी लोगों को। तो अभी तक सिर्फ एक बार अमेंडमेंट इसमें हुआ है, जैसे समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द को जोड़ा गया है, ठीक, ये बात क्लियर हो गई, यहाँ तक मामला समझ में आ गया। अब देखिए यहाँ से तो जब ये संशोधन करने की बात, एक चीज याद रखिएगा, प्रस्तावना को, प्रियम्बल को कुंजी भी बोला गया है, ठीक है ना, संविधान की कुंजी इसको बोला गया है, संविधान की कुंजी। तो संविधान की कुंजी किसने बोला है? के एम मुंशी ने बोला है। किसने बोला है? के एम मुंशी ने इसको बोला है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो इतना आप पढ़िए, बाकी आप सभी लोग पढ़ते रहिए SST by yogendra sir, मेहनत करते रहिए लगातार, ठीक है ना। जो बच्चे बीपीएससी के हैं ध्यान में रखेंगे, बीपीएससी के लिए आप सभी लोगों के लिए लगातार क्लासेस आठ बजे सुबह चलती हैं, ठीक है ना। शानदार तरीके से इसमें टीआरई के क्वेश्चन के सोल्यूशन आप सभी लोगों को मिलेंगे अब, ठीक। आप हमसे अपना सवाल भी पूछ सकते हैं, जो भी आपका क्वेश्चन होगा, ठीक। मेहनत करते रहिए, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, tata bye bye, take care, मौज करते रहिए। कमेंट करके जरूर बताइए कैसी लगी आज की क्लास।